अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है सबके? जी तो आज हम बना रहे हैं मज़ेदार soft marble cake. Cooking secrets online की बाकी recipes की तरह ये recipe भी बहुत सिंपल और इजी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलें हम इसके इंग्रेडिएंट्स देखते हैं। ये सारे इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए marble cake बनाने के लिए, जिसमें कि सबसे पहले आप ले लें मैदा डेढ़ कप, चार अदद अंडे, एक कप ऑयल, आप चाहें तो मक्खन भी ले सकते हैं, एक कप पिसी हुई चीनी, दो टीस्पून बेकिंग पाउडर, दो टेबलस्पून कोको पाउडर और आधा टीस्पून वनीला एसेंस। चलें अब हम recipe की तरफ आते हैं। सबसे पहले आप बेकिंग पैन को ऑयल से ग्रीस कर लें और फिर इसी के साइज़ का कटा हुआ बटर पेपर इसमें रख दें। इस तरह से इसको बटर पेपर को इसमें सेट कर दें। उसके बाद आप एक बोल में ऑयल और चीनी ऐड करें और इनको चम्मच या स्पैचुला से अच्छी तरह से मिक्स कर लें और उसके बाद बीट कर लें। जी ये देखें, इनको अब मैंने मिक्स कर लिया, तो अब मैं इनको बीट करूँगी। चीनी और ऑयल को तकरीबन दो मिनट के लिए बीट करना है और जब ये बीट हो जाएं तो फिर इनमें अंडे शामिल करने हैं और एक एक करके अंडा ऐड करना है। हर अंडे के साथ एक टेबलस्पून मैदा भी ऐड करना है। इंग्रेडिएंट्स में जो आपको डेढ़ कप मैदा बताया है उसी में से आपने मैदा लेकर अंडे के साथ ऐड करना है। हर अंडे के साथ एक टेबलस्पून मैदा डालना है। अब ये देखें, अब मैं दूसरा अंडा भी इसमें ऐड कर रही हूँ और उसके साथ भी मैदा मैंने डाल दिया है। हर अंडे को आपने तकरीबन एक मिनट के लिए बीट करना है, उसके बाद आपने दूसरा अंडा ऐड करना है। अब ये देखें, ये मैंने तीसरा अंडा भी ऐड कर दिया है और साथ ही मैदा भी। अब मैं इसमें आखिरी यानी चौथा अंडा भी ऐड कर रही हूँ और साथ ही एक टेबलस्पून मैदा भी डाल दिया है। चारों अंडे ऐड करने के बाद आप वनीला एसेंस भी इसमें ऐड कर दें और फिर इनको तकरीबन दो मिनट के लिए मज़ीद बीट कर लें। जी ये देखें, उसके बाद आप छान कर मैदा और बेकिंग पाउडर ऐड कर दें। ये देखिए, पहले मैंने मैदा डाला है, उसके बाद बेकिंग पाउडर। मैदे को छान के ऐड करना चाहिए, इस तरह से मैदा हल्का हो जाता है।
अब आपने बीट नहीं करना, बल्कि चम्मच या स्पैचुला से एक ही डायरेक्शन में हिलाना है। ये देखें, और इस तरह से मैदे को मिक्स कर लेना है। ये देखें, अब ये मैदा बहुत अच्छा सा इसके अंदर मिक्स हो गया है। ये हमारा बैटर रेडी हो चुका है। अब आप एक और बोल ले लें और उसमें ये जो रेडी किया हुआ बैटर है वो आधा ऐड कर दें। ये देखें, अब आधा बैटर मैंने इस बोल में डाल दिया है। अब इसमें आप कोको पाउडर भी ऐड कर दें और इसको इसमें मिक्स कर लें। जी, ये देखें, अब ये हमारा चॉकलेट वाला बैटर भी रेडी हो चुका है। जी, तो अब ये दो बैटर रेडी हो चुके हैं, एक वनीला वाला और एक चॉकलेट वाला। अब आप बेकिंग पैन में सबसे पहले वनीला वाला बैटर ऐड करें। तकरीबन दो टेबलस्पून मैंने वनीला वाला बैटर डाला है, उसके ऊपर मैंने चॉकलेट वाला बैटर भी उतना ही ऐड किया है और फिर उसके ऊपर दोबारा मैंने वनीला वाला बैटर डाला है और फिर से चॉकलेट वाला। इसी तरह आप रिपीट करते रहें। जी, ये देखें, तब तक आपने ऐड करते रहना है जब तक कि दोनों बैटर जो हैं वो ख़त्म ना हो जाएं। उसके बाद आप फिर टूथपिक ले लें और उससे आप इस तरह से लाइंस खींच लें। ये देखें, आपने ऑपोजिट डायरेक्शंस में लाइंस को चलाना है टूथपिक से और साथ साथ आप टूथपिक को साफ़ करते रहें, पहले एक डायरेक्शन में फिर उसकी ऑपोजिट डायरेक्शन में। इस तरह से केक में बहुत अच्छा सा डिज़ाइन आ जाता है। जी, ये देखें, इसको अब आप 30 से 35 मिनट के लिए प्री हीटेड ओवन में बेक कर लें 170 डिग्रीज़ पर। और जब ये बेक हो जाए तो आप टूथपिक डाल कर चेक कर लें, अगर टूथपिक खाली आए तो दैट मीन्स ये बेक हो चुका है। और हमेशा टूथपिक पहले मिडल में डालें। जी, इसको अब मैं प्लेट में निकाल रही हूँ। ठंडा होने पर आपने इसको पैन में से निकालना है। ये देखें, ये कट कर कर भी आप देख लें, बहुत ज़बरदस्त डिज़ाइन आया है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आई एम श्योर आप सबको ये recipe बहुत अच्छी लगेगी। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।